फ्रेंड्स, बीपीसीएल की ओर से दूसरे क्वार्टर की रिजल्ट डेट का अनाउंसमेंट हुआ है, उसके साथ साथ डिविडेंड से रिलेटेड अपडेट भी निकल कर आ रहे हैं। तो कब रिजल्ट आने वाले हैं और कितना इस बार डिविडेंड मिलने के चांस है, उसके ऊपर हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स आप देख सकते हो आज हमें इस शेयर में तीन परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिल रही थी और अभी ये शेयर चार सौ बत्तीस रुपये के आसपास के लेवल पर ट्रेड करे। और पिछले छः महीने की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमें कोई खास पॉजिटिव रिटर्न देखने को नहीं मिल रहा। तो ओवरऑल पिछले छः महीने से ये शेयर फ्लैट टू पॉजिटिव ही ट्रेड करे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड्स, बीपीसीएल अपने दूसरे क्वार्टर के रिजल्ट उनतीस अक्टूबर फ्राइडे को पेश करने वाले हैं और वहाँ पर अंतरिम डिविडेंड से रिलेटेड अनाउंसमेंट हो सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा ऐसा मानना है फ्रेंड्स कि शायद पंद्रह रुपये के आसपास का इस बार अंतरिम डिविडेंड निकल कर आ सकता है। और आपने देखा होगा कि जितनी भी गवर्नमेंट कंपनियों का जो रिजल्ट डेट का अनाउंसमेंट हो रहा है वहाँ पर अंतरिम डिविडेंड से रिलेटेड अपडेट निकल कर आ रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि इस बार ज़्यादातर जो गवर्नमेंट कंपनियाँ हैं वो अंतरिम डिविडेंड का ऐलान करेगी। तो देखते हैं फ्रेंड्स किस तरीके के यहाँ पर नतीजे आते हैं और साथ में कितना डिविडेंड निकल कर आता है। और यहाँ पर खास एक बात मैं बता दूँ कि अभी जिसके पास ये शेयर है वो ही इस न्यूज़ को थोड़ा दिमाग में रखे, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि डिविडेंड के लिए यहाँ पर फ्रेश बाइंग करनी चाहिए, क्योंकि आपने देखा फ्रेंड्स यहाँ पर पिछले छः महीने में हमें कोई खास रिटर्न देखने को नहीं मिले, तो आगे भी हमें कोई खास बहुत बड़ी यहाँ पर अपेक्षा नहीं है।